हेलो बच्चों, आज हम Nelson Mandela Long Walk to Freedom की समरी बताने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। The essay Nelson Mandela Long Walk to Freedom has been taken from the autobiography of Nelson Mandela. ये जो ऐसे है Nelson Mandela Long Walk to Freedom की आज़ादी की एक लंबी उन्होंने सैर की, एक लंबी वॉक की, एक लंबा संघर्ष किया उस उन्होंने। हैज़ बीन टेकन फ्रॉम, ये है उसकी जो Nelson Mandela है उसकी आत्मकथा से, ऑटोबायोग्राफी से ली गई है। South Africa became free on tenth May. दक्षिण अफ्रीका 10 मई को स्वतंत्र हो गया था। It was a lonely autumn day for South Africa after three hundreds of white rule. It was a lovely autumn. यह एक प्यारा पतझड़ था, पतझड़ का दिन था। फॉर साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका के लिए। आफ्टर थ्री हंड्रेड, तीन सौ साल के बाद में, ऑफ वाइट रूल, जो श्वेत लोग हैं उनका जो शासन, श्वेत लोग जो शासन करते आ रहे थे 300 साल के बाद में, ये दक्षिण अफ्रीका के, दक्षिण अफ्रीका के लिए यह एक प्यारा पतझड़ का दिन था। द सरमनीज टुक प्लेस, ये जो सरमनीज थी, ये जो उत्सव मनाया जा रहा था, in the sandstone amphitheatre in Pretoria. Pretoria के एक जो बलुआ पत्थर से बनी हुई ये भवन है, वहाँ पर इस सरमनी का आयोजन किया गया, इस उत्सव का आयोजन किया गया। रेड फोर्ट एंड पार्लियामेंट, जो लाल किला और जो संसद है, संसद हाउस है, आर मेड ऑफ सैंडस्टोन, ये बलुआ पत्थर से बने हुए थे। ही रिमेम्बर्स, उसको याद आता है कि that the policy of apartheid created a deep wound in his country people and was a stigma on his country.
उसको याद है, याद आता है कि दैट उनकी जो पॉलिसी ऑफ अपार्थाइड, जो रंग भेद की जो नीति है, उन्होंने क्रिएटेड, पैदा कर दिया है, ए डीप वुंड, एक गहरा घाव पैदा कर दिया है, इन हिज कंट्री पीपल, उसके देश के लोगों के बीच में, उसके लो, उसके देश के जो लोग हैं उनके अंदर एक गहरा घाव पैदा कर दिया है। एंड वोज आ स्टिग्मा, एक कलंक, और उनके देश के अंदर एक कलंक बन गया है। ही प्रोमिसेस, वह वायदा करता है, टू फ्री हिज पीपल, वह अपने लोगों को आज़ाद कराएगा, फ्रॉम पॉवर्टी, गरीबी से, सफरिंग, कष्ट से, कलर डिफरेंस, रंग भेद जो नीति है, अपार्थाइड है, रंग जो कलर में अंतर है, रंग, उनके रंग और भेदभाव के जो किया जाता था, उनको अंतर किया जाता था, जैसे काले और गोरे के बीच के अंदर भेदभाव, एंड अदर इनइक्वालिटी, और दूसरे जो, दूसरी जो असमानता है, उनको वह, वह उन्होंने वायदा किया कि वह अपने लोगों से इन चीज़ों से स्वतंत्र कराएगा, कराने का वह वायदा करता है। मंडेला आल्सो रिमेंबर, मंडेला को याद आता है, the thousands of freedom fighter whose suffering and courage can never be paid. अब उनको याद आता है, Nelson Mandela को याद आता है कि थाउजेंड ऑफ फ्रीडम फाइटर, हजारों की संख्या के अंदर जो स्वतंत्रता सेनानी है, हुज सफरिंग, जिनका जो कष्ट है और उनका साहस है, कैन नेवर बी पेड, उनको कभी भुलाया नहीं जा सकता। ही सेड, उसने कहा कि ऑल फ्रीडम फाइटर, सभी जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, were man of uncommon courage, वह एक असाधारण असामान्य व्यक्ति, उनका साहस कैसा था, उनका साहस असामान्य, असामान्य साहस के वो धनी थे वो व्यक्ति जो आज़ादी की लड़ाई में उन्होंने भाग लिया और संघर्ष किया अपने देश को स्वतंत्र कराने के लिए, रंग भेद नीति का खत्म करने के लिए उन्होंने अपनी लड़ाई लड़ी। अकॉर्डिंग टू मंडेला, मंडेला के अनुसार साहस does not means absence of fear. Mandela के अनुसार साहस का जो मतलब है, इसका मतलब ये नहीं होता कि डर की अनुपस्थिति, but the triumph over it, बल्कि उस पर विजय प्राप्त करना। ट्रायम्फ नहीं होता विजय प्राप्त करना।
द ब्रेव मैन, बहादुर व्यक्ति, इज ही, बहादुर व्यक्ति वो होता है, हु विंस दैट फियर, जो इस डर पर विजय प्राप्त करे। सच पीपल, ऐसे लोग, are the greatest wealth of his country, ऐसे लोग जो अपने उसके देश के लिए एक धन है, एक संप्रदाय के, बहुत बड़े संप्रदाय के धनी हैं, वे महान हैं। मंडेला सेज, मंडेला कहता है कि दैट एवरी मैन, प्रत्येक जो व्यक्ति है, हैज टू ऑब्लिगेशन, उनके दोहरे कर्तव्य हैं, उत्तरदायित्व हैं। द फर्स्ट ऑब्लिगेशन, पहला जो उनका उत्तरदायित्व है, इज टू हिज फैमिली, अपने परिवार के प्रति उनका कर्तव्य। एंड द सेकंड ऑब्लिगेशन, और दूसरा उनका उत्तरदायित्व है, इज टू हिज कंट्री, अपने देश के प्रति उनका उत्तरदायित्व है। मंडेला आल्सो थैंक्स, मंडेला धन्यवाद देता है ऑल द इंटरनेशनल लीडर, और अंतर्राष्ट्रीय जो नेता हैं, for taking part in in the ceremonies. अब वह मंडेला है, वह धन्यवाद देता है जो संसार के अंतर्राष्ट्रीय जो नेता हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय नेता, सभी जो अंतर्राष्ट्रीय नेता आए और इस समारोह के अंदर उन्होंने भाग लिया सभी ने, Nelson Mandela उनका तहे दिल से धन्यवाद देता है। ये पाठ की समरी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, चाहे कैसा भी ऐसे टाइप क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन पेपर में आ जाए, यदि आप ये समरी लिख देंगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। Thank you for watching video.